Yes, hello everyone, good morning all of you and welcome to the Global World Academy. So आज हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने जा रहे हैं सीडीपी की क्लासेस को, और जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी प्राइमरी टीचर्स के लिए। साथ ही यदि आप MPTET ग्रेड 2 का एग्जाम भी दे रहे हैं तो उसके लिए भी ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। बेसिकली आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर कंप्लीट कर रहे हैं सीडीपी का एक पेपर जो कि आपका लास्ट एग्जाम हुआ था एमपीईएसबी की साइड से 2022 में, उसका एक पेपर हम लोग कंप्लीट करेंगे। ओके, साथ ही सीडीपी का आपका complete course plus complete classes primary teachers के लिए, सीटेट के लिए, MPTET लेवल 2 के लिए, HTET के लिए, सभी के लिए आ चुकी है। सो जितने भी स्टूडेंट एनरोल करने का सोच रहे हैं आप ज़रूर से GLOBAL WORLD ACADEMY ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। वहां से आपको पूरी जानकारी, डेमो क्लासेस, टेस्ट सीरीज सभी के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। ओके, चलिए तो आज हम लोग जो पेपर कंप्लीट करने जा रहे हैं वो 6 मार्च 2022 का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है। इससे पहले 5 तारीख के दोनों शिफ्ट हम लोग यहाँ पर कंप्लीट कर चुके हैं। 30 क्वेश्चन इसके अंदर पूछे जाएंगे। लेवल ईजी रहेगा क्योंकि प्राइमरी टीचर का ये पेपर है, ठीक है। लेकिन अगर अपन MPTET की बात करें तो एमपीएसबी जिस भी तरीके के क्वेश्चन पूछता है वो थोड़े डीप और उसकी जो लैंग्वेज होती है लिटिल बिट कॉम्प्लिकेटेड हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं। तो उस लेवल से आप अपनी तैयारी यहाँ पर करिएगा। पहला ही क्वेश्चन इन्होंने पूछा है which is mental disease, कौन सा मानसिक विकार यहाँ पर रहेगा। टिटनेस हो सकता है, न्यूरोसिस हो सकता है, ड्रग डिपेंडेंसी हो सकती है या अल्कोहलिज्म हो सकता है। अब देखो टिटनेस फिजिकल के अंदर आ जाएगा, है ना, और उसके बाद अगर मैं बात करूँ ड्रग डिपेंडेंसी होना तो ये भी एक फिजिकल हो गया, अल्कोहलिज्म भी फिजिकल हो गया, तो क्या बच रहा है, न्यूरोसिज्म यहाँ पर बच रहा है, तंत्रिका विकार यहाँ पर बच रहा है जो कि एक मानसिक विकार में आता है। आपको ध्यान होगा 5 तारीख के जो दोनों शिफ्ट थी जो कि अभी अपने प्रीवियस डेज में क्लासेस करी है, उसमें पूछा था निम्नलिखित में से कौन सा फिजिकल विकार है या कौन सा शारीरिक विकृति है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछे थे। सेकेंड शिफ्ट में पूछा था निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक विकृति नहीं है, तो इन्होंने ऑलमोस्ट हर एक शिफ्ट में ये वाला क्वेश्चन डाला हुआ है, ठीक है। तो मानसिक क्या हो गया, तंत्रिका विकार हो गया। अगला देखना, cooing and babbling is related to, again इस पेपर में 30 क्वेश्चन है, हर एक चैप्टर से ऑलमोस्ट इन्होंने एक क्वेश्चन तो पूछा ही है, एक या दो क्वेश्चन इन्होंने हर एक चैप्टर से यहाँ पर पूछ रखे हैं, ठीक है। जो कॉमन चैप्टर्स होते हैं 17 से 18 सीडीपी में कॉमन चैप्टर्स होते हैं, तो वो 17-18 टॉपिक के क्वेश्चन है, कुछ रिपीट भी है और कुछ नए टॉपिक भी है। सो बेसिकली चैप्टर 1 का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का क्वेश्चन है, cooing and babbling is related to, जो यूजुअली शुरुआती समय में 1 से 2 महीने में ये रहती है, 2 से 4 महीने 5 महीने तक बेबलिंग चलता है, ठीक है। सोशल पर्सनालिटी, लैंग्वेज डेवलपमेंट, तो ये लैंग्वेज डेवलपमेंट की बात है, बच्चा जो बोलना स्टार्ट करता है, कूइंग करता है, क्राइंग करता है, बेबलिंग करता है, वन वर्ड सिलेबल होता है, टू वर्ड होता है, तो ये सब क्या है, बच्चों का लैंग्वेज डेवलपमेंट है, उनके भाषा का विकास है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, behaviour psychological studies according to, किसके अनुसार व्यवहार मनोवैज्ञानिक अध्ययन है। व्यवहार को मनोवैज्ञानिक अध्ययन मानने वाले कौन थे यहाँ पर, जेबी वॉटसन थे, जिन्हें व्यवहारवाद का जनक भी यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है। द फादर ऑफ बिहेवियरिज्म किसे माना जाता है, जेबी वॉटसन को माना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बाल विकास का अध्ययन महत्वपूर्ण क्यों है। अपन क्विक एंड रैपिड रिवीजन यहाँ पर कर रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन ठीक है, इतने ज्यादा टफ भी नहीं है।
ठीक है, इसकी डिटेल क्लासेस भी आपको मिल जाएगी। आप सीडीपी के 2000 क्वेश्चन की सीरीज के अंदर जाइएगा, 180 वीडियोस उसके अंदर है, हर एक क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में डीप में डिस्कस किया हुआ है। ओके, तो अभी अपन एक जस्ट एक रिवीजन सेशन ले रहे हैं, 4 का आंसर करिएगा। बाल विकास का अध्ययन महत्वपूर्ण क्यों है? बालकों की उचित देखभाल के लिए, सर्वांगीण विकास के लिए। डेफिनेटली अगर हम बाल विकास की बात करें तो बच्चों का overall development, physical, mental, cognitive, social, emotional, हर प्रकार के डेवलपमेंट की बात करी जाएगी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डिसग्राफिया लेखन किससे रिलेटेड है या लेखन विकार किससे रिलेटेड है? देखो लेखने की बात की गई है, ग्राफिया की बात की गई है, दैट मीन्स ये रिलेटेड है राइटिंग से। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डिसग्राफिया किससे रिलेटेड है? अपना लिखने से। अगर ये बोलता है डिफिकल्टी इन रीडिंग तो अपना आंसर क्या हो जाता? डिसलेक्सिया हो जाता। ठीक है, और गणित की अगर बोलता कि डिस, अगर गणितीय समस्या, गणितीय कैलकुलेशन में दिक्कत होती तो दैट इज डिसकैलकुलिया, राइट, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 6 को देखिएगा। बालक की विकास प्रक्रिया कैसे आगे बढ़ती, बच्चों के विकास की प्रक्रिया आगे कैसे बढ़ेगी? सरल से जटिल, जटिल से सरल। देखो दो वाइस वर्सा है, मतलब इन दोनों में से एक करेक्ट हो सकता है। विशिष्ट से सामान्य या फिर सामान्य से विशिष्ट। तो जो डेवलपमेंट होता है या जो नॉर्मल नियम होते हैं डेवलपमेंट के, एक सिंपल टू कॉम्प्लेक्स होता है और एक सामान्य से विशिष्ट होता है। ठीक है, ये दोनों क्या है, रिवर्स कर रखे तो ऐसा नहीं होता है। तो बेसिकली अगर मैं यहाँ पर स्पेसिफिक डेवलपमेंट की बात करूँ तो वो हमेशा चलता है सामान्य से जटिलता की तरफ, सामान्य से विशिष्टता की तरफ, या कहे तो जनरल टू स्पेसिफिक ये चीज चलती है। ठीक है, जैसे कि पढ़ने संबंधी नियमों के बारे में बात करी जाए कि बच्चों को किस तरीके से चीजें सिखाई जाती है, तो पहले आप आसान सी चीजें सिखाइए, फिर उसके बाद कॉम्प्लेक्स चीजें सिखाइए। ठीक है, तो ये रीडिंग में आ जाता है, स्टडी में आ जाता है। और अगर इसकी बात करूँ सामान्य से विशिष्ट तो ये किसके अंदर आ जाएगा, डेवलपमेंट के अंदर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखना, मस्तकाभिमुख सिद्धांत, सिफेलोकॉडल या फिर शिरोन्मुख सिद्धांत किससे संबंधित है? अपन ने दो नियम पढ़े थे, एक अपन ने शिरोन्मुख सिद्धांत पढ़ा है, एक अपन ने यहाँ पर परिधि सिद्धांत पढ़ा है। हिंदी में ये हो गया, इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसको, सिफेलोकॉडल यहाँ पर बोला जाता है और इसको प्रॉक्सिमोडिस्टल यहाँ पर बोला जाता है। अब अपन बात करें सिफेलोकॉडल की, तो ये चलने वाला है आपका सर से लेकर पाँव तक, है ना, तो ये हेड टू टॉय हो जाएगा। और परिधि की बात करें तो ये इनसाइड टू आउटसाइड चलता है, है ना, बॉडी के इंटरनल पार्ट से परिधि बाहर शोल्डर हाथों की तरफ जाता है। तो ये दोनों जो नियम है ये ग्रोथ से रिलेटेड है कि बॉडी किस तरीके से आपकी ग्रोथ करती है, राइट। अगला क्वेश्चन देखना, first stage of labour is called. Labour की जो फर्स्ट स्टेज होती है, प्रसव की जो प्रथम अवस्था होती है, उसे क्या कहा जाएगा? निष्कासन, विस्तारण, विकास या फिर पूर्ण निष्कासन। हिंदी में देखना समझना मुश्किल है, आप इंग्लिश में देखना। एक्सपल्शन या कॉन्ट्रेक्शन, डेफिनेटली इसे कॉन्ट्रेक्शन ही कहा जाएगा। शुरुआती जो समय होता है कॉन्ट्रेक्शन इसे कहा जाता है। ठीक है, तो प्रथम अवस्था कॉन्ट्रेक्शन कहलाती है। और कल भी अपन ने तीन अवस्था के बारे में डिस्कस किया था। पहला जो पीरियड होता है जर्मिनल पीरियड होता है जो कि 15 दिन तक चलता है। उसके बाद तीसरे, अगर अपन बात करें कि तीसरे वीक से लेकर आठवें वीक तक अपना जो पीरियड होगा एम्ब्रियोनिक कहलाएगा। और नौवें वीक से लेकर जो 9 मंथ होता है प्रेगनेंसी का, है ना, वो वाला जो पीरियड होता है वो फैटल पीरियड कहलाता है। सबसे छोटा पीरियड इसमें कौन सा हो जाएगा, जर्मिनल हो जाएगा।
ठीक है, जो कि पंद्रह दिन तक यहाँ पर चलता है। ओके, किस तरीके से कंसेप्शन होगा, क्या क्या प्रोसेस होगी उसके बारे में। अगला देखना, trembling, depression, fear and phobia is a sign of. अगर किसी भी व्यक्ति में ट्रेम्बलिंग के वो थोड़ा सा अपन बोलते हैं ना, ये व्यक्ति इतना कांप क्यों रहा, इतना धूज क्यों रहा है, डिप्रेशन उसके अंदर होना, फियर होना किसी भी प्रकार का, किसी भी चीज़ से उसको फोबिया हो जाना, हर चीज़ का उसको भय हो जाना, तो ये सब के सब किसके लक्षण हैं? एपिलेप्सी मिर्गी के हो सकते हैं, पार्किंसंस डिसीज के हो सकते हैं, मेंटल सिकनेस के हो सकते हैं, मेंटल गिरावट के, तो ये मानसिक बीमारी के लक्षण हैं। देखो एपिलेप्सी मिर्गी के दौरे के बारे में कल की सेशन में अपन डिस्कस कर चुके थे, आज अपन पार्किंसंस डिसीज के बारे में देख लेते हैं, मनोविकृति। बेसिकली इसमें क्या होता है, व्यक्ति जो होता है यूजुअली बुढ़ापे में देखी जाती है, है ना। लॉन्ग टर्म ब्रेन डिसऑर्डर इसको यहाँ पर माना जाता है, दीर्घकालीन मस्तिष्क विकार है, जिसमें हमारा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जो है, सेंट्रल नर्व सिस्टम जो है, है ना, ये इसको प्रभावित कर देती है। यूजुअली यहाँ पर बॉडी मूवमेंट में, मेंटल हेल्थ में, स्लीपिंग में और पेनफुल सिचुएशंस यहाँ पर बन जाती है एक व्यक्ति के लिए। दूसरा जो फोर्थ ऑप्शन था अल्जाइमर डिसीज, अब इसके बारे में भी देख ले, ये भी एक प्रकार का ब्रेन डिसऑर्डर होता है that get worse over the time, समय के साथ धीरे धीरे इसमें कंडीशन बहुत बुरी होती जाती है, ठीक है। यह मस्तिष्क में होने वाले परिवर्तनों की विशेषता है जो कुछ प्रोटीन के जमाव की ओर हो जाता है। मतलब अगर कुछ प्रोटीन हमारे ब्रेन में जाकर इकट्ठा हो गया है जिसकी वजह से व्यक्ति श्रिंक करने लग जाता है, है ना, श्रिंक मतलब उसमें दूजना और सही बैलेंस नहीं कर पाना खुद की बॉडी को, है ना, चलने में समस्या होना, मतलब बॉडी बैलेंस नहीं हो रही, तो इस तरीके से अल्जाइमर डिसीज के ये सिम्टम्स होते हैं। तो अभी तो केवल इसने यही पूछा था कि अगर ये सारे सिम्टम्स दिख रहे हैं, ट्रेम्बलिंग, डिप्रेशन, फियर, फोबिया, तो ये सब मेंटल सिकनेस यहाँ पर हो सकती है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, कार्ल युंग के अनुसार व्यक्तित्व के कितने प्रकार होते हैं? तो कार्ल युंग ने इंट्रोवर्ट एक्सट्रोवर्ट दिया था, ठीक है, एथलीट और एक्सट्रोवर्ट नहीं दिया था, मेसोमॉर्फी और इंट्रोवर्ट नहीं दिया था, और सोशल और एम्बिएंट नहीं दिया था, राइट। क्योंकि अगर आप ये बात करें तो ये सारे आपको एथलीट वाले, मेसोमॉर्फी वाले, सब उसमें फिजिकल बॉडी को देखकर, मतलब बॉडी स्ट्रक्चर को देखने वाले जो अपने शेल्डन थे उनके द्वारा दिए गए, तो बाकी ऑप्शन तो वैसे ही गलत हो गए। अगला क्वेश्चन देखना, बालकों में व्यक्तित्व पर प्रभुत्वशाली अभिवृत्ति का प्रभाव कब पड़ेगा? मतलब डोमिनेंस का प्रभाव बच्चों में क्या देखा जा सकता है? मतलब अगर आप बात करें कि बच्चों की पेरेंटिंग जो यहाँ पर अधिकारवादी हुई है, है ना, जिसमें माता-पिता का बच्चों के ऊपर बहुत ज्यादा डोमिनेंस रहता है, माता-पिता ने कह दिया कि बैठ जा तो बच्चा बैठ जाएगा, माता-पिता ने कह दिया आज आ, खाना नहीं मिलेगा तो बच्चा कंसीडर कर लिया कि हाँ आज तो मिलेगा ही नहीं, तो इस प्रकार की अगर पेरेंटिंग है बच्चों की तो बच्चों के अंदर कहीं ना कहीं नेगेटिव फीलिंग जाएगी, तो वो नेगेटिव फीलिंग इन्फीरियरिटी की होगी, सुपीरियरिटी की होगी, कॉर्पोरेशन की होगी या सेल्फ कॉन्फिडेंस, तो ये तीनों अच्छी बात है। और हम लोग जो पेरेंटिंग बात कर रहे हैं वो अच्छी नहीं है, राइट। हम लोग बोल रहे हैं कि यहाँ पे अथॉरिटेरियन पेरेंटिंग है, तो यहाँ पर असुरक्षा की भावना बच्चे के अंदर पैदा हो जाती है अगर माता-पिता का बहुत ही ज्यादा डोमिनेंस बच्चों के ऊपर रहता है, ठीक है, अब माता-पिता का एटीट्यूड डोमिनेंट रहता है। अगला क्वेश्चन देखना, आ, मापन व्यक्तित्व निम्नलिखित में से किसका परिणाम है? मानव व्यक्तित्व, human personality is the result of which of the following. मानव की पर्सनालिटी किसकी वजह से देखी जा सकती है, मानव की पर्सनालिटी में किन चीजों का असर देखा जा सकता है? तो अपन ये बोल सकते हैं हेरिडिटी और इन्वायरमेंट के बीच के अंतःक्रिया का परिणाम ही ह्यूमन पर्सनालिटी है, है ना, कोई डाउट ही नहीं है इसके अंदर। अगला क्वेश्चन देखना, कक्षा में कौन सा क्वेश्चन नंबर है ये 13। कक्षा में चर्चा के दौरान एक शिक्षक अक्सर लड़कियों की तुलना में लड़कों पर ज्यादा ध्यान देता है। मतलब ये तो भेदभाव वाली बात हो गई, लड़कों पर ज्यादा फोकस किया जा रहा है, लड़कियों पर कम फोकस किया जा रहा है, तो इसे क्या कहा जाएगा? भेदभाव, यानी कि जेंडर बाइसिंग हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, कौन सा फैक्टर मंदबुद्धि बालक के लिए अच्छा नहीं है? स्लो लर्निंग मंदबुद्धि बालक के लिए अच्छा, और फिजिकल डिफेक्ट हो गया, लैक ऑफ एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग हो गया, या ओरिजिनलिटी उसकी मौलिकता का होना। तो देखो मंदबुद्धि बालक है, है ना, मतलब आईक्यू लेवल बहुत बिलो है, तो उसमें सीखना मंद गति से होगा, शारीरिक दोष हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी है, लैक ऑफ एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग हो सकता है, लेकिन मौलिकता अपन नहीं बोल सकते कि उसमें ओरिजिनलिटी रहेगी। दैट मीन्स जो आंसर बन जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला देखना, कौन सा बहुबुद्धि का प्रकार नहीं है, मल्टीपल इंटेलिजेंस का प्रकार नहीं। तो अपन ने कल कुछ प्रकार देखे थे कि बहुबुद्धि सिद्धांत किसने दिया है, मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी किसने दी, तो अपन ने आंसर किया था कि हावर्ड गार्डनर जो है इनके द्वारा बहुबुद्धि सिद्धांत एमआई थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस दिया गया है। इसमें से अब कुछ नाम आपको आज दे दिए गए, लिंग्विस्टिक, स्पेशल, इंटरपर्सनल और एनालाइजर। तो इसमें से एनालिसिस करने की क्षमता इंटेलिजेंस के प्रकार में स्पेसिफिक हावर्ड गार्डनर के इंटेलिजेंस में नहीं आती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? विश्लेषण करने की क्षमता, क्योंकि उसमें लिंग्विस्टिक है, स्पेशल है, इंटरपर्सनल है, इंट्रापर्सनल है, नेचुरलिस्टिक है। यस, ये आप देख सकते हैं, बॉडीली काइनेस्थेटिक है, म्यूजिकल है, लॉजिकल मैथमेटिकल है, इंटरपर्सनल है, इंट्रापर्सनल है, लिंग्विस्टिक है, स्पेशल है, नेचुरलिस्टिक है, ये सब है, लेकिन इसमें कहीं से कहीं तक एनालाइजर वाली क्वालिटी हमको नहीं दिख रही है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वन सेकेंड, ये क्या हो रहा है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 17 आपकी स्क्रीन पर है। According to Freud the mind, minds three component are. Freud के अनुसार मन के तीन घटक यहाँ पर क्या हो सकते हैं? अब देखो हमने सिगमंड फ्रायड की थ्योरी देखी है, ठीक है। सिगमंड फ्रायड ने यहाँ पर मन के तीन घटक बताए, ईदम, ईगो और सुपर ईगो बताए। ईदम जो हमारा लालची दिमाग होता है, जो हमेशा खुद के फायदे के बारे में सोचता है। सुपर ईगो हमेशा हमें सही राह दिखाता है और ईगो उस पर डिसीजन देता है या उस पर ऑब्जेक्शन उठाता है, ठीक है। तो ईदम बोल रहा है कि यार आपको आज बहुत ज्यादा भूख लग रही है, है ना, तो I need to eat right this second, मतलब मुझे अभी के अभी कुछ खाना है, ठीक है। सुपर ईगो बोल रहा है तुम अभी नहीं खा सकते हो क्योंकि तुम अभी मीटिंग में बैठे हुए हो, तुम अभी क्लासरूम में बैठे हो, क्लासरूम में बैठकर तुम सबके सामने या छुपकर भी कुछ नहीं खा सकते हो। अब ईगो को क्या करना है, डिसीजन लेना है कि मैं ईदम की बात मानूं या मैं सुपर ईगो की बात मानूं। तो ये फ्रायड के तीन मन के अहम घटक होते हैं, जिसमें से एक होता है ईदम, ईगो और सुपर ईगो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, व्यक्तित्व, बच्चों के व्यक्तित्व पर माता-पिता का प्रभाव कैसा पड़ता है, ठीक है। बच्चों के व्यक्तित्व पर्सनालिटी पर माता-पिता का प्रभाव कैसा रहेगा? नॉन एग्जिस्टेंट मतलब अस्तित्वहीन होगा, कमजोर होगा, सबसे मजबूत होगा, प्रारंभिक बाल्यावस्था में या संपूर्ण जीवन काल में एक समान बना रहेगा। तो देखो बच्चों का जो सबसे पहले स्कूल माना जाता है वो किसे माना जाता है, माता-पिता को ही माना जाता है, क्योंकि शुरुआत में बच्चा वहीं से सीखता है। तो अपन ये बोल सकते हैं Early चाइल्डहुड में सबसे ज्यादा देखा जा सकता है, क्योंकि बच्चा शुरुआती समय में अगर माता-पिता के पास है तो वो बिल्कुल आदर्शवादी और उस तरीके से रहेगा, चाहे वो बड़े होने के बाद अगर माता-पिता से जुड़ता है तो फिर वो उनसे कुछ ग्रहण नहीं कर पाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, आप एक आम आदमी को कुछ भी नहीं सिखा सकते हैं, आप उसे अपने भीतर खोजने में मदद कर सकते हैं। You can't teach a man anything, you can help him to find it within himself. वो खुद अपने अंदर खोज करेगा। ये स्टेटमेंट देने वाले कौन थे? ये स्टेटमेंट दिया था गैलीलियो गैलीली ने। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। अगला देखना, निम्नलिखित में से कौन अधिगम में योगदान देने वाला व्यक्तिगत कारक नहीं, मतलब पर्सनल नहीं है, मतलब कि वो सोशल होगा। मोटिवेशन, इंटरेस्ट, एबिलिटी और टीचर्स पर्सनालिटी, मतलब एक टीचर का नजरिया या टीचर की पर्सनालिटी बच्चों के अधिगम में कैसे योगदान दे सकती है, है ना। तो डी आंसर करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन देखना, थॉमस पी ग्रीन के अनुसार शिक्षण एक ऐसा शिक्षक कार्य है जो बच्चे के ब्लैंक के लिए किया जाता है। अब आपको ध्यान होगा इसमें चैप्टर के भी क्वेश्चन है और टीचिंग एप्टीट्यूड के भी क्वेश्चन है, है ना। तो as per the Thomas P Green, इन्होंने टीचिंग के लिए क्या बोला है, teaching is the task of a teacher. Teaching करना किसका टास्क है, टीचर का टास्क रहेगा, है ना, कार्य रहेगा। Which is performed for the, जो कि परफॉर्म किया जाएगा किसके लिए, बच्चों की लर्निंग के लिए, बच्चों की ट्रेनिंग के लिए, बच्चों की वैल्यूएशन के लिए, बच्चों के ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए। तो अपन बोलेंगे कि डेफिनेटली टीचिंग जो है बच्चों के डेवलपमेंट का कार्य है। हम ये नहीं बोल सकते कि टीचिंग के थ्रू बच्चों को लर्निंग करवाई जाएगी, हम लोग ये कहेंगे टीचिंग के थ्रू बच्चों का डेवलपमेंट किया जाएगा। ठीक है, नाउ क्वेश्चन नंबर 22 को एक बार आप पढ़ो और आंसर करो। अ, ये स्टेटमेंट है, देन ये आपके सामने चार ऑप्शन है। देखो दृश्य शिक्षार्थी जो होते हैं, विजिबल लर्नर्स जो होते हैं, विजुअल लर्नर्स, उनको लिए क्या सही है? अ, वे दृश्यों को प्रस्तुतियों से लाभान्वित होते हैं, जो विजुअल लर्नर्स होंगे उनको देखने में समस्या होगी, है ना, इस प्रकार से अपन कंसीडर करते हैं। तो विजुअल प्रेजेंटेशन के थ्रू क्या वो सीख सकते हैं? They are usually not neat and clean in their work, वो कभी भी साफ सुथरे अपने कार्य में साफ सुथरे वो नहीं होंगे। तो अपन ये बोल सकते हैं कि इसमें से नॉट ट्रू मतलब कौन सा कथन सही नहीं है, है ना, कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है। तो ये वाला चीज भी सही नहीं है, क्योंकि दृष्टांत अगर वो है, है ना, तो उनको विजुअल प्रेजेंटेशन के थ्रू समझाने का सेंस नहीं बनेगा। ठीक है, उसके बाद वे आमतौर पर अपने कार्य में साफ सुथरे नहीं है, ऐसा कहना गलत होगा। तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत है, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, कि बोथ आर रॉन्ग, दोनों ही विजुअल लर्नर्स के लिए करेक्ट नहीं है।
अगला क्वेश्चन देखना, निम्नलिखित में से कौन सा थ्रस्टन द्वारा सुझाई गई प्राथमिक मानसिक योग्यता नहीं है। कल जो शिफ्ट का क्वेश्चन था उसमें पूछा था थ्रस्टन ने कितनी प्रकार की पीएमए प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज बताई है, तो हमने आंसर करा था सात प्रकार की बताई और सातों प्रकार के बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके थे। आज इन्होंने क्या पूछा और कल की शिफ्ट में क्या पूछा था कि एमआई थ्योरी ऑफ लर्निंग किसने दिया है, तो हमने बोला था हावर्ड गार्डनर ने दिया है। तो आज हावर्ड गार्डनर के इंटेलिजेंस से क्वेश्चन पूछ लिया, आज थ्रस्टन के इंटेलिजेंस में कौन सा प्रकार आता है नहीं आता है ये पूछ लिया। नंबर, मेमोरी, परसेप्चुअल स्पीड या फिर एटीट्यूड, तो डेफिनेटली थ्रस्टन ने एटीट्यूड की बात नहीं करी है कि ये उनके पीएमए में नहीं आता है। बाकी उनके वर्बल कॉम्प्रिहेंशन फैक्टर की बात करिए, सोचने समझने की क्षमता, आपकी फ्लुएंसी की बात करिए कि आप बोलने में कितने में फ्लुएंस है, न्यूमेरिकल आंकिक क्षमता की बात करिए, परसेप्चुअल स्पीड फैक्टर है, रीजनिंग हुआ है, विजुअलाइजेशन हुआ है, मेमोरी हुआ है, लेकिन कहीं से कहीं तक इसमें एटीट्यूड की बात नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखना, चिल्ड्रंस लर्न थ्रू, बच्चे कैसे सीखते हैं? सामाजिक संपर्क से और सामाजिक भागीदारिता से, दोनों से बच्चों की लर्निंग होती है, है ना, दोनों सोशल लर्निंग के टाइप है। तो आंसर क्या हो जाएगा, option number C, both one and two. अगला देखना, विभिन्न प्रकार की अधिगम अक्षमताओं, विभिन्न प्रकार की अभिक्षमताओं, राइट, हमसे क्या पूछा गया, विभिन्न प्रकार की अभिक्षमताओं के बारे में ज्ञान हमें अपने मेहनत को कम करने और को ब्लैंक अधिकतम करने में सक्षम बनाता है। अगर आपके पास बहुत सारा एप्टीट्यूड है, है ना, बहुत सारी आपके पास अभिक्षमता है, तो आप क्या करेंगे, अपनी मेहनत को कम करना, क्योंकि आप क्या करेंगे, दिमाग से कार्य करेंगे। हम लोग बोलते हैं ना, हमको हार्ड वर्क नहीं, हमको स्मार्ट वर्क करना है। तो अगर आपके पास एप्टीट्यूडल नॉलेज है तो आप अपनी मेहनत को कम करके किस चीज़ को बढ़ावा देंगे, प्रॉब्लम को, लर्निंग को, रीडिंग को या मेमोरी को। तो एक सिंपल सा ऑप्शन आप फिल करेंगे कि अगर हम लोग अपनी मेहनत को कम कर रहे हैं, है ना, जो हमारे बोल सकते हैं जो मेहनत है उसको अपन मिनिमाइज कर रहे हैं, मैक्सिमाइज किस चीज़ को करेंगे अपन, अपनी लर्निंग को, है ना, मेहनत कम करके हम लोग अपनी लर्निंग यानी स्मार्ट वर्क को बढ़ावा देंगे। अगला क्वेश्चन देखना, मैच्योरिटी किससे रिलेटेड है, वृद्धि से, शिक्षण से, उत्पादकता से या फिर नेसेसिटी से। तो जैसे जैसे वृद्धि होगी मैच्योरिटी आती जाएगी, तो इसका डायरेक्टली आंसर अपन कनेक्ट कर सकते हैं ग्रोथ के थ्रू। 28 को देखिएगा, बुद्धि की अवधारणा का सबसे पहला प्रयास किसके द्वारा दिया गया? तो बुद्धि की जो शुरुआत करी थी, जो पहला कंसेप्ट लेकर आए थे वो अल्फ्रेड बीने थे, तभी आपने बीने बुद्धि परीक्षण पढ़ा हुआ है, है ना, तो अल्फ्रेड बीने अपना करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है? हर किसी का अधिगम का अपना तरीका, बिल्कुल आपके पढ़ने का आपके समझने का अलग तरीका है, मेरा अलग तरीका है, सबका अपना अपना तरीका होता है। व्यक्तियों को दूसरों के अधिगम के तरीके का अनुसरण करना चाहिए, मतलब जैसे मैं कर रही हूँ वैसे आप करो, ये जरूरी नहीं है, तो ये चीज कंपलसरी नहीं है, तो ये आंसर हो सकता है। बाकी ऑप्शंस देख लो।
ऐसे कई सिद्धांत हैं जो अधिगम के बारे में हमारी समझ को आसान बनाते हैं। किसी के पढ़ने का तरीका फॉलो कर सकते हो, जस्ट लाइक कि किसी का बहुत अच्छा है, सबका नहीं, किसी किसी का जो मेंटोर आपके हो गए, जो टीचर, जो ट्यूटर आपके हो गए, है ना, जो आपकी कोई भी जो आपसे बड़े हो गए या जो आपसे समझ में एम के ओ आप उन्हें बोल लो, जो आपसे मोर नॉलेजेबल अदर हो गए, उनका आप तरीका अपना सकते हैं। ठीक है, बच्चे कैसे सीखते हैं इस बारे में जानने से शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया आसान हो जाती है। तो सब चीजें करेक्ट है, किसको छोड़कर, इसको छोड़कर। तो अपन से नेगेटिव पूछा था तो बी आंसर नेगेटिव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बीने ने बुद्धि के कितने तत्वों को सुझाया? बीने ने सजेस्ट किए बुद्धि के कितने मुख्य तत्व। तो चार मुख्य तत्वों की इन्होंने बात करी है, जिसमें सबसे पहला आ जाता है रीजनिंग, तर्क करना, जजमेंट, निर्णय लेना, मेमोरी, स्मृति और पावर ऑफ एब्स्ट्रैक्शन, अमूर्तता की शक्ति। ठीक है, तो ये बीने ने चार बुद्धि के परीक्षण यहाँ पर सुझाए हैं। ओके, तो ये इस पेपर के थर्टी क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पर कंप्लीट कर लिए। पीडीएफ आप व्हाट्सएप से प्राप्त कर सकते हैं या फिर ऐप से भी प्राप्त कर सकते हैं। शाम को छः बजे आपका ईवीएस का और साथ ही साइंस दोनों का कंबाइंड क्लास रहेगा, उसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि सब्जेक्ट की प्रिपरेशन भी आपकी अच्छे से हो जाएगी। ओके, सो सेशन को आज हम लोग यहीं ओवर करते हैं, मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.